हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पे PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे इलेक्ट्रिकल के। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो यहाँ पे आपको आई कार्ड में सारी वीडियोस मिल जाएगी, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे वीडियोस मिल जाएगी, तो जहाँ से आपकी इच्छा है आप वहाँ से वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में हमसे पूछा जा रहा है, for a pure sinusoidal waveform the form factor and crest factor are respectively. तो यहाँ पे हमें फिल इन द ब्लैंक्स दे रखे हैं, तो हमें इनको फिल करना है कि यहाँ पे वैल्यूज़ क्या होगी। क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको ध्यान रखना है किसके लिए आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे प्योर साइनोसॉइडल वेवफॉर्म की बात हो रही है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे हमसे क्या पूछा जा रहा है, तो फॉर्म फैक्टर पूछा जा रहा है और क्रिस्ट फैक्टर पूछा जा रहा है, तो आपको पता होना चाहिए ये दोनों क्या होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम इसके फॉर्मूले कि फॉर्मूले क्या हैं। तो नेक्स्ट पेज ले लेते हैं, थोड़ा कलरफुल है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे फॉर्मूले क्या है इसके। तो फॉर्म फैक्टर है तो उसको मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ एफ एफ, तो आप इसे समझ जाना फॉर्म फैक्टर है। फॉर्म फैक्टर का जो फॉर्मूला है वो हमारे पास होता है R M S value. R M S value क्या होती है आपकी, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू होती है, अपॉन एफ एफ, जो R M S value upon average value. ये हमारे पास होता है फॉर्म फैक्टर का फॉर्मूला बेसिकली, तो आपको ये पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करते हैं इसमें किसकी साइनोसॉइडल वेवफॉर्म की, तो उस कंडीशन में हम, हमारे पास जो आर एम एस वैल्यू होती है वो होती है हमारे पास ए एम अपॉन रूट टू। ये हमारे पास किसकी वैल्यू होती है, ये होती है R M S value. Next बात करते हैं एवरेज वैल्यू, तो एवरेज वैल्यू हमारे पास होती है टू एम अपॉन पाई। पाई की वैल्यू आप ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख सकते हैं या थ्री पॉइंट वन फोर लिख सकते हैं। इनको सोल्व कर लेंगे तो आपके पास जो फॉर्म फैक्टर आएगा वो आएगा वन पॉइंट वन वन। ये चीज़ आपको डायरेक्ट पता होनी चाहिए, कोई भी आपसे पूछे तो आपको पता होना चाहिए कि जो साइनोसॉइडल होती है वेवफॉर्म होती है उसके केस में आपके पास जो फॉर्म फैक्टर होता है वो होता है वन पॉइंट वन वन। नेक्स्ट बात करते हैं क्रिस्ट फैक्टर की। अब आप सोचेंगे कि आपको ये पता होना चाहिए तो फॉर्मूला क्यों बताया मैंने, फॉर्मूला इसलिए बताया कि बहुत सी बार ये फॉर्मूले पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, तो कैसे पूछे जाते हैं वो, वो अभी मैं बताती हूँ आपको। उससे पहले देख लेते हैं हम क्रिस्ट फैक्टर है। क्रिस्ट फैक्टर या जिसको मैं सी एफ लिख रही हूँ शॉर्ट में, या फिर आप इसको बोल सकते हैं पीक फैक्टर पी एफ। तो पीक फैक्टर हो गया और एक क्रिस्ट फैक्टर हो गया। इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है maximum value, maximum value upon, यहाँ पे अपॉन में आपके पास क्या होती है, आर एम एस वैल्यू होती है, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू।
तो अब ये जो फॉर्मूला है आपसे, इसमें आपको दिख रहा होगा दोनों में फॉर्म फैक्टर में भी आरएमएस वैल्यू है और क्रिस्ट फैक्टर या पीक फैक्टर की बात करें तो मैं एक ही चीज़ बोलती हूँ, क्रिस्ट फैक्टर बोल देती हूँ। तो यहाँ पे आपके पास आरएमएस वैल्यू इसमें भी है। अब आपको ध्यान रखना है कि जो पीक जो ये सॉरी आपके पास जो पीक फैक्टर है, इसमें पीक की बात हो रही है, पीक यानी ऊंचाई की बात हो रही है, किसी चोटी की बात हो रही है, तो मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे ऊपर की साइड रहती है। तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं, दोनों फॉर्मूले में कन्फ्यूज़न नहीं होगा आपको अगर इतनी सी बात आप ध्यान रखेंगे तो। पीक फैक्टर तो ऊपर मैक्सिमम वैल्यू और नीचे आरएमएस वैल्यू तो होती है, और फॉर्म फैक्टर में तो आपको याद रहेगा अगर इसमें नीचे की साइड है आरएमएस तो इसमें आरएमएस वैल्यू नीचे की साइड है तो इसमें ऊपर की साइड होगी। तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं। ये छोटी सी ट्रिक थी आपको बेसिकली याद रखने के लिए। और अगर हम बात करें कि साइनोसॉइडल के केस में जो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू होती है वो होती है हमारे पास ए एम। नेक्स्ट बात करते हैं आरएमएस वैल्यू, तो वो अभी हमने देखी थी एम अपॉन रूट टू, ये हमारे पास आरएमएस वैल्यू होती है। इसको अगर आप सोल्व करेंगे तो रूट टू आपके पास चल जाएगा। रूट टू क्या नहीं, आपकी इसके पास वैल्यू क्या होती है, तो एक तो आप लिख सकते हैं या तो रूट टू लिख सकते हैं, ऑप्शन में गिवन हो तो रूट टू। वैसे इसकी वैल्यू क्या होती है, वन पॉइंट फोर वन फोर होती है। तो ये दोनों चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन हमारे पास राइट होगा, चलिए देख लेते हैं ऑप्शन कौन सा हमारे पास राइट है। तो यहाँ पे हमसे सबसे पूरा सबसे पहले क्या पूछा जा रहा है, ये पूछा जा रहा है हमारे पास फॉर्म फैक्टर। फॉर्म फैक्टर था हमारे पास 1.11, तो ऑप्शन हमारे पास सेकंड और थर्ड है। नेक्स्ट हमसे पूछा जाए क्रिस्ट फैक्टर, तो 1.414 यानी कि रूट टू की वैल्यू, तो ऑप्शन टू हमारे पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। यहाँ पे 14 पॉइंट गिवन है तो ये गलत है ऑप्शन थ्री। ऑप्शन सेकंड आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। आई होप से सबको आपको क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे कि कैसे हमने फॉर्म फैक्टर क्या होता है, क्रिस्ट फैक्टर क्या होता है, उनके फॉर्मूले क्या होते हैं। अब लेकिन छोटी सी एक थोड़ी सी बात याद रखिएगा, यहाँ पे हमसे बात की जा रही है प्योर साइनोसॉइडल वेवफॉर्म की। अगर इसकी जगह हमें गिवन होता कि हमारे पास जो वेवफॉर्म है वो स्क्वायर वेवफॉर्म है, तो उस कंडीशन में आपके पास फॉर्म फैक्टर और जो क्रिस्ट फैक्टर है उसकी वैल्यू डिफरेंट होती। क्या होती है वो वैल्यू, तो अगर हम बात करते हैं स्क्वायर की, स्क्वायर वेवफॉर्म की, तो स्क्वायर वेवफॉर्म, तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हैं इसको। अगर इसमें हम बात करते हैं फॉर्म फैक्टर की यानी कि एफ एफ की, तो इसकी वैल्यू होती है वन। और अगर हम बात करते हैं क्रिस्ट फैक्टर की, या फिर आप बात बोल सकते हैं पीक फैक्टर, तो इस कंडीशन में जो आपके पास वैल्यू होती है वो भी होती है वन। यानी कि स्क्वायर में अगर आप बात करेंगे फॉर्म फैक्टर या फिर क्रिस्ट फैक्टर या फिर जो आपके पास पीक फैक्टर की, तो उस कंडीशन में आपके पास जो दोनों में वैल्यू होगी वो क्या होगी, वन होगी। इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा, एग्जाम्स में डायरेक्ट इस तरह के क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर सकते हैं। कोई भी डाउट है तो कमेंट करके बता सकते हैं, जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें डिस्कस कर लिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।